किस तरीके से इस मौनी अमावस्या पर अपने पितरों को प्रसन्न करने के लिए दान करें, स्नान करें और उनसे महावरदान पालें। तो मौनी अमावस्या का महत्व और महिमा क्या है, सबसे पहले आप ये जान लीजिए। धार्मिक दृष्टिकोण से और ज्योतिष शास्त्र के हिसाब से यह जो तिथि होती है बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण मानी जाती है। Pitru Dosh से मुक्ति पाने का सबसे सरल आसान टाइम होता है, ये अवसर होता है। इस दिन आप अपने पितरों को बहुत आसानी से प्रसन्न कर सकते हैं। इतनी इंपॉर्टेंट होती है मौनी अमावस्या। मौनी अमावस्या पर मौन रहकर, यानी कि चुप रहकर, शुद्ध आचरण करके, अपने व्यवहार में परिवर्तन करके स्नान करने के विशेष महत्व के कारण ही यह जो तिथि है ये मौनी अमावस्या कहलाती है। इस दिन आपको चुपचाप रहकर सुबह से स्नान करने तक के वक्त चुप रहना होता है, स्नान करना होता है, भगवान का ध्यान करना होता है। उसके बाद पितरों के लिए दान करने के बाद किसी से कुछ बात करनी होती है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का आपको पुण्य फल भी मिलता है। यदि संभव हो सके तो पवित्र नदियों में जरूर आप स्नान करें, पितरों को प्रसन्न कर सकते हैं। और यदि आप पवित्र नदियों में जाने में वहां तक सक्षम नहीं है, आप बीमार हैं, अपने आप को अस्वस्थ महसूस करते हैं, तो अपने स्नान के जल में अपने घर में ही एक चम्मच गंगा जल अपने स्नान के जल में डाल लीजिए और स्नान कर लीजिए। फिर देखिए आपको वही पुण्य, वही आशीर्वाद, वही फल मौनी अमावस्या के दिन जरूर मिलेगा।